Hello friends, find it here की एक नई वीडियो में आपका दोबारा स्वागत है। और ये न्यूज़ 2-4 दिन पहले की है, लेकिन ऑटोमोबाइल से रिलेटेड है तो आप लोगों को देनी बनती है। आप लोगों को सबको पता है कि नए नए कानून डेली आते रहते हैं, मतलब कुछ इंटरवल पे रोज़ व्हीकल्स rules नए नए आते रहते हैं ऑटोमोबाइल से रिलेटेड। तो आज भी कुछ ऐसे rules आए हुए हैं कुछ दिन पहले, जो मैं आपको आज बताऊंगा। और ये भी आपको बता दूं कि सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल के अंदर ये rules आते हैं, क्या क्या ये rules हैं और क्या क्या इसमें चेंज हो चुके हैं, उसके बारे में डिटेल बात कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, जैसे कि हमेशा करता हूं, कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। और साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ बेल आइकन भी दबा दें नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। यहाँ पर मैं इंस्टाग्राम हैंडल और Facebook हैंडल भी देता रहता हूँ, तो आप वहाँ पर जाके भी मेरा सब्सक्राइब किया मतलब लाइक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ पे पहला बदलाव ये है कि अब जो नई गाड़ियाँ लॉन्च होंगी इंडिया में, उसमें Stepney या स्पेयर व्हील आपको नहीं मिलने वाला है। ध्यान रखिए कि आप कोई भी आप गाड़ी लेंगे, पांचवा टायर उसमें नहीं मिलेगा, जो 4 टायर फिटेड हैं वही आपको मिलेंगे। यहाँ पर तर्क ये दिया गया है कि आजकल गाड़ियों में ऑटोमेटिक पता चल जाता है कौन सा गाड़ी का टायर डिफ्लेक्ट हो रहा है या क्या इसमें प्रॉब्लम आ रही है, तो उस तरीके से यहाँ पे अब आपको टायर नहीं मिलेगा एक्स्ट्रा। और इसका तर्ज ये दिया गया है कि यहाँ पे अगर टायर नहीं होगा तो आप एक्स्ट्रा बैटरी लगा सकते हैं, आपकी अगर बैटरी वाली गाड़ी है, नहीं तो आप और कोई चीज़ें सामान वामान रख सकते हैं, यानी कि आपको स्पेस के कारण वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आने वाली, इसलिए आपको स्पेस ज़्यादा मिल जाएगा, इसलिए अब टायर हट चुका है, यानी कि Stepney अब नहीं मिलने वाली। अब यहाँ पर दूसरा बदलाव ये है कि यहाँ पर जो नंबर प्लेट हैं उन पे भी कुछ चेंजेस किए गए हैं। चेंजेस ये किए गए हैं कि उनकी मतलब डायमेंशन क्या होनी चाहिए, कैसे कलर के होने चाहिए, वो सब चीज़ें। तो आइए देखते हैं वो क्या क्या चीज़ें हैं। अब जो आप देख सकते हैं गाड़ियों में ऊपर से टेम्परेरी नंबर प्लेट आती थी, कागज से चिपका के दे दिए जाते थे, TN DL जो भी नंबर प्लेट है, अब वो गैर कानूनी होंगी, मतलब अब वो नहीं चलेंगी, वो इलीगल होंगी यहाँ पे। अब यहाँ पर टेम्परेरी नंबर प्लेट में क्या होगा कि जो बैकग्राउंड है आपको वो येलो नंबर से दिखेगा, मतलब जो उसका बैकग्राउंड होगा वो येलो कलर का होगा और जो फ्रंट होगा वो रेड कलर का होगा। ये मैं बात कर रहा हूँ टेम्परेरी नंबर प्लेट की। आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो रेड कलर है वो आपको दिख रहा है अल्फा न्यूमेरिक, मतलब जो भी आगे नंबर लिखे हुए हैं, और बैकग्राउंड आपको येलो कलर का यहाँ पर दिखेगा, जो कि है टेम्परेरी गाड़ियों का, जब तक गाड़ी का नंबर नहीं आ जाता। अब जो यहाँ पर डीलर वाली गाड़ियां हैं उनको यहाँ पर रेड बैकग्राउंड मिलेगा, मतलब आपका जो बीजी होगा नंबर प्लेट के पीछे वो रेड होगा, और जो आगे अल्फा लिखे होंगे यानी कि अल्फाबेट लिखे होंगे वो होंगे यहाँ पर व्हाइट, आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। अब जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स होते थे उसमें आपको पता होगा कि जो आपको बैकग्राउंड मिलता था वो ग्रीन कलर का मिलता था, और जो फ्रंट में नंबर मिलते थे येलो कलर के मिलते थे, वो एज it is ऐसे ही रहने वाले हैं जैसे पहले थे। अब यहाँ पर नंबर प्लेट में आप जो अपनी जात बिरादरी वो सब लिखते थे या कोई टैटू लगवा देते थे, वो सब अब इलीगल होगा। वहाँ पे आपको कुछ नहीं लिखना है, सिर्फ एक नंबर प्लेट आपकी रहेगी, उसके भी डायमेंशन होंगे। अब आगे सुनिए डायमेंशन क्या है। टू व्हीलर और थ्री व्हीलर को छोड़ के जो बाकी गाड़ियां हैं उनकी सारी डायमेंशन तय कर दी गई है, जो मैंने आपको बताई कि क्या डायमेंशन होने वाली है, आप वो सुनिए। आप जो हाइट होगी उसकी वो होगी 65 mm की, यहाँ पर नंबर प्लेट की थिकनेस होगी 10 mm की, और स्पेस इन बिटवीन मतलब लेटर्स के बीच में स्पेस होगा 10 mm का। यहाँ पर ये दायरा यानी कि ये डिजिट्स तय कर दी गई हैं, इसके अलावा वहाँ पर कुछ भी होगा तो वो होगा यहाँ पे साफ साफ इलीगल। अब जो तीसरा मेन बदलाव है वो ये है कि आपका जो विंडशील्ड है यानी कि जो शीशा है, अगर वो टूट जाता है या आप नहीं भी लगाते हैं या नया लगाते हैं तो वो ISI ही होगा, क्योंकि ऐसे में सेफ्टी मेजर्स यहाँ पर लिए गए हैं गवर्नमेंट ने कि अगर कोई बाहर से लोकल शीशा लगा लेता है तो वहाँ पर प्रॉब्लम ये होती है ब्लास्ट हो गया या किसी और को नुकसान हो रहा है आपकी वजह से, तो वहाँ पर सही नहीं है। इसीलिए कोई भी शीशा लगेगा गाड़ी में या विंडशील्ड लगेगी वो ISI registered होगी। और ऐसे में गवर्नमेंट ने जो प्राइवेट ओन कंपनीज हैं जो अलग अलग तरीके के शीशे बनाती थी उनको 6 मंथ्स की यहाँ पर सीधे सीधे बता दिया है कि आपको 6 मंथ्स का टाइम है, क्योंकि इतनी जल्दी ये चीज़ें नहीं हो सकती। तो उसके बाद ISI ही विंडशील्ड्स गाड़ियों में लगेंगी, वो है सेफ्टी मेजर्स के लिए अच्छा, और ये चीज़ अच्छा भी है काफ़ी। अब यहाँ पर टू व्हीलर्स के लिए एक और नियम है कि जब टू व्हीलर में पीछे जो बैठता है बंदा उसके लिए कुछ पकड़ने वाला ज़रूरी होना चाहिए जिससे वो आराम से सपोर्ट ले सके, और साथ ही साथ फुट रेस्ट भी यहाँ पर ज़रूरी होगा, जो कि अगर पीछे बंदा बैठ रहा है तो पैर आराम से रख सके, ये नहीं कि पैर फैला रहा है या जो भी कर रहा है, तो उसमें एक्सीडेंट के चांसेस यहाँ पे ज़्यादा होते हैं। तो इस वजह से गवर्नमेंट ने ये रूल निकाल दिया है कि वहाँ पर फुट रेस्ट और हैंड मतलब हाथ पकड़ने वाला गाड़ी में पीछे कुछ होना चाहिए टू व्हीलर्स के अंदर, ताकि पीछे बैठने वाले को दिक्कत यहाँ पे ना हो। ये रूल आप देख सकते हैं ऑटोमोटिव इंडस्ट्री स्टैंडर्ड AIS के तहत लिया गया है और यही रूल अब आगे से चलेगा जो कि गवर्नमेंट ने तय कर दिया है। अब यहाँ पर एक और नया रूल निकल के आया है कि जो टू व्हीलर्स में सामान लोग इधर उधर ले जाते थे, चाहे वो वर्कर्स हों चाहे डिलीवरी बॉय हों, तो यहाँ पे रूल निकाल दिया गया है कि 30 किलो से ज़्यादा वो कैरिंग कैपेसिटी वाला सामान नहीं ले जा सकते। मतलब 30 से 31 नहीं होगा, 30 ही किलोग्राम का वो सामान ले जा सकेंगे। और ये रूल बहुत अच्छा भी है क्योंकि इस वजह से गाड़ियाँ डिसबैलेंस होती थी और काफ़ी रोडों में इस वजह से एक्सीडेंट भी होते थे। तो यहाँ पर आप समझ लीजिए 30 किलो से आपको ज़्यादा सामान नहीं ले जाना है जो नए रूल आए हैं उसके तहत। अब यहाँ पे हेलमेट के लिए भी एक नया नियम आया है कि जो बाहर से इंपोर्टेड हेलमेट पहले अलाउ नहीं थे, 1.2 kg से ऊपर जो वेट होता था हेलमेट का वो नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर ये नियम आ गया तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा कि बाहर से जो इंपोर्टेड हेलमेट थे जो जिनमें सिक्योरिटी ज़्यादा होती थी वो हेलमेट हम ले पाएंगे। लेकिन वहाँ पर भी आपको ध्यान रखना है ISI वहाँ पे मतलब हेलमेट के अंदर होना चाहिए, ISI प्रमाणित होना चाहिए हेलमेट सिक्योरिटी रीज़न के कारण। और ये बहुत अच्छा फैसला लिया है गवर्नमेंट ने। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपना कमेंट करें। अगर आपको कोई इशू है या कोई क्वेरी है तो मैं वहाँ डेफिनेटली आपको रिप्लाई करूँगा। और जाते जाते आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करके जाएँ। आपसे ये करने से मेरे को बहुत मोटिवेशन मिलती है और नई वीडियो बनाने की भी बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। Thank you so much guys, मिलते हैं ऐसी कुछ इन्फॉर्मेटिव नेक्स्ट वीडियो में।